दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि बजाज फिंसर्फ डीबीस बैंक क्रेडिट कार्ड कैसे अपलाई करना है ठीक है फर्स्ट यर फ्री क्रेडिट कार्ड है इसके बाद आपके चार्जिस लगते हैं जो की कुछ लिमिट यूज करने के बाद भी फ्री हो जाता है ने की रिटर्न हो जाती है ठीक है सबसे पहले आप लोगों को चेक और इलिजिबिल्टी की इस पेज़ पे आना है ठीक है सबसे पहले आपको अपना नेम लिखना है एस पर अधार कार्ड इसके बाद आपका फोन नमर एंटर करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है इसके बाद आपके सामने यह वाला पेज ओपन हो जाएगा कॉंग्रेट्स यूर एलिजिबल फोर इस ब्रैंट ठीक है अगर ऐसा नहीं लिखा आता तो आप अपलाई नहीं कर सकते हैं नीचे लिखाओ है six reason to get the बजाज इंसर आप इसे टिक करके ओपन करके टर्मेन कंडिशन वगयरा सारे फीचर से आपर पढ़ सकते हैं इसके बाद आपको एपलाई नहीं पर टिक करना है इसके बाद आने के बाद फिल करना है इसके बाद सब्मिट करना है प्लीज वीड आ इसके बाद आपके सामने यह वाला पेज ओपन हो जाएगा step four आपको यहां पर चार step complete करने ठीक है तुम्हें आपको one by one complete करके समझा देता हूं step one personal detail ठीक है सबसे पहले आपको अपना name एंटर करना है as per pen card इसके बाद आपकी date of birth यह भी as per pen card इसके बाद pen card का number एंटर करना है सब कुछ एंटर करने के बाद आपको प्रोसीड वाले option पर टिक करना है इसके बाद step two additional details सबसे पहले आपका father name इसके बाद mother name इसके बाद आपकी current email id सब कुछ enter करने के बाद नीचे आपका gender और marital status ठीक है सब कुछ फिल करके आपको प्रोसीड वाले option पर टिक करना है इसके बाद step three occupation details salaried या फिर self-employed आप जो भी है टिक कर सकते हैं तो मैं salary हो तो मैं salary पर टिक कर देता हूं इसके बाद नीचे company name जिस company में आप job करते हैं अपना काम है तो अपना काम लिख सकते हैं इसके बाद जिस company में आप job करते हैं आपकी designation क्या है sales executive तो आप यहाँ पर enter कर सकते हैं जो your current home address जो भी आपका अधार कार्ड में proper address है आपको वहीं यहाँ पर फिल करना है तो मैं new address पर टिक कर देता हूं इसके बाद मेरा house number flat apartment landmark यह optional होता है पिन कोट city street सारा detail में आप फिल कर दिया इसके बाद मेरे को submit वाले option पर क्लिक करना है तो यहाँ पर जो भी मेरा address है वह शो अपना घर है यह rental है जो भी है तो हमारा अपना घर है तो मैं उन पर क्लिक कर देता हूं हो गया अब नीचे आ रहा है preferred address for the delivery of your card यानि कि आपका जो card है जब बन जाएगा वो डिलीवट कहां पर करना चाहते है आप home address जो कि मैंना भी एंटर करा है या फिर office address जिसे आप added भी कर सकते हैं तो मैं office पर टिक कर गया आपको दिखा देता हूं office पर टिक करने के बने चाहिए new address को option आगे new address पर टिक करना है इसके बाद जैसे आपने अपना home address यहां पर एंटर करता है वैसे ही आपको अपना office address भी add करना है ठीक है ना जैना कि card delivered आप जहां चाहिए वहां करा सकते हैं plus KYC जो होगी complete your KYC तो यहां तक का जो हमारा online process था वो complete हो चुका है eligibility हमारे पर thank you लिखवा आगया यानि कि 100% आपका बन जाएगा अब क्या होगा अपने office address या फिर home address जहां पर भी चाहें बुला सकते हैं अगर आपने office address add कर आपके office पर executive आएगा नहीं तो अगर आपने home address से select कर रहा है तो home address पर आएगा ठीके ना KYC में क्या होगा आपको अपना अधार card दिखाना है pen card दिखाना है और आपके जो fingerprint biometric होईगी इतना ही काम होगा एक दो मिनट का काम है इसके बाद 3-4 दिन हो लगेंगे आपका जो credit card है वो आपके home address या फिर office address पर जहां पर भी आप आप चाहें delivered करा सकते हैं ठीके make sure आपको card को apply करने से लेटेट सारी information मिल गई होंगी कैसे आपको step by step आगे बढ़ाना है कैसे आपको complete करना है सारा process में आपको समझा दिया बागी card में क्या क्या benefit होते हैं वो starting में या आप यहाँ पर check कर सकते हैं card बिलकुल आपका lifetime free card नही आपका इस चननल